कर दोस्तों आज की स्कड़ी में हम बात करेंगे स्कुलेंट फ्लांट की वैसे तो स्कुलेंट फ्लांट बहुत वराइटियां होती है और अलग अलग शेफ और साइज में उपलब्द होता है जैसे यह वाला पौदा में देखा हूं कि यह सकुलेंट आप यह देख रहे हैं और वाइट के साथ में कितना बढ़ियां कॉंबिनेशन आ रहा है ऐसा लग रहा है जैसा कि यह पौदा नहीं एक फूल हो जैसे गुलाब का फूल होता है इस तरह से आप यह देख रहे हैं यह सकुलेंट की पत्तियां आपको दिख रहे हैं मोटी मोटी और यह तीन इंची गमले में यह पौदा है तो काफी खूब सूरत पौदा है इस तरह के यह दिया आपको पौदों के आउशकता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए यह जो नमबर में दे रहा हूँ इस पर वाटसप भी कर सकते हैं इसको आपको इस पौदे की पूरी जानकरी मिलेगी ऐ यह सारे ओर भी पौदों के बारे में बताता हूं चलेए लोटस सकुलेंड बोलते हैं इसको इसको लक्षमी कमल हो विय बोलते है यह 3 इंच के गमले में है और यह इसमें multi shoot plant है और 10-12 पौदे एक ही छोटे से गमले में लगे हैं और यह 3 इंच के गमले में इतने सारे आपको यह पौदे देखने के लिए मिल रहे हैं आप चाहें तो बाद में इसको separate करके अलग भी कर सकते हैं और यह देखिए इस तरह से वराइटियां बहुत सारी होती है और मोटी मोटी पत्तियां यह देखिए कम पानी के ओशकता होती है छाओं में चलने वाले पौदे और इनको जो है बहुत ही शुप माना जाता है आप यह देख रहे हैं यह क्रासूला का पोदा है मोटी पत्ती इसमें दो तिन वराइटी आती है क्रासूला में लेकिन ज्यादा चलने वाली यह वराइटी बहुत बढ़िया है यह भी तीन इंच के गमले में है यह देखिए यह वाइट टैच है थोड़ा सा और लाइट ब्लू कलर दिख रहा है और यह भी जो है सकलेंड की ब्रह्मकमल वाली वराइटी है इसमें ग्रीन भी आती है थोड़ी लाइट पिंग भी आती है और अलग-अलग शेप में यह जो है पोदे उपलब दे रहते हैं पोदो की अलग खुबी होती है कि पोदो में अलग-अलग शेप होते हैं पत्तियों के शेप से लगा के पोदो के डंटल तक तो इसलिए एक पोदो की दुनिया अलग ही दुनिया होती है जिसमें कई सेकडों वेराइटियां होती है जैसे कि आप यह देखिए ये जो है एक पौधा है जिसमें वेरिगेटेड पत्ती है और हार्ट बना हुआ है और काफी खूबसूरत सिंगल पत्ती है और ये पत्ती सही लगता इसलिए इसका प्रपोगेशन भी इसी तरह किया जाता है सकुलेंट प्लान का प्रपोगेशन कैसे करते हैं उसका एक वीडियो मेरे इस चैनल पर है महाँ पर आप जाकर देख भी सकते हैं तो देखिए दोस्तों यह ढरीक पत्ती की वेराइटियां हें ये भी छोटे-छोटे पाट में हैं यह तीन इंच के पाट में है और अच्छा भरा हुआ पोदा है साइस के इसाप से बहुत बढ़िया है यह देखिए बारीक बारीक पत्ती ग्रेप्स वेरली वेराइटिया है और मोटी पत्ती इस तरह से कलरफुल पत्ती के साथ साथ में बहुत सारी कलरफुल वेराइटिया है जैसे यह कि यल्लो वेराइटी हो गई है इस तरह से आप इसक को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेर कीजिए